हलो एवरिवन टिकलेट्स एकेडमी यूटूब चैनल में अब सभी का स्वागत है आज के वीडियो में हम एक न्यू टॉपिक स्टार्ट करेंगे टॉपिक का नाम है इन्वॉलूट और आज हम इसका फर्स्ट प्रॉलिम स्टेडी करेंगे तो देखिए जो प्रॉलिम आज ह करने के पहले हम आपको इन्वॉलूट क्या होता है वो पहले बता देते हैं देखो अगर कोई भी टाइप का प्लेन है जैसे सर्कुलर प्लेन या पेंटागोनल प्लेन या हेग्जागोनल प्लेन या स्केर प्लेन या कोई भी कमपोजिट प्लेन अगर कोई भी प्लेन के ए एक end को अगर attach है तो वो string अगर वो plane की उपर अगर हम wound करेंगे या unwound करेंगे तो वो string का जो last end रहेंगा वो last end के path को trace करते हुए जो curve बनता है उसी को involute कहते हैं देखो जैसे यहाँ पर example आपको दे देते हैं यहाँ पर circle का involute हमें draw करना है तो circle देखिए यह circle ऐसा ठीक है यह circle का अगर हम यह नीचे का end पे अगर यहाँ पे कोई string अगर attach करेंगे ठीक है circle हो सकता है या जैसे हमने कहाँ कोई square हो सकता है चलो हम आपको square का भी example बताते हैं अगर यह कोई square है square के एक end को अगर कोई thread यहाँ पे अगर attach है अगर कोई hexagon लिया जाए देखो hexagon का भी example आपको बता देते हैं जो की यह first lecture है इसलिए थोड़ा सा basic जो है यह हम आपको बता रहे तो यह जैसा हमने hexagon ले लिए यह फिलाला हम आपको rough में बता रहे ठीक है और hexagon के एक end को हमने एक string यहाँ पे attach किया है तो हमें क्या करना है यह string यह particular plane के उपर ऐसा wound करना है या तो wound हो सकता है या तो unwound हो सकता है तो जब हम इसको ऐसा wound करेंगे तो यह string का जो last end रहेंगा देखो यह जो last end रहेंगा इसको हम कहेंगे point P तो यह last end के path को trace करते हुए जो curve बनता है न ऐसे जब हम इसको wound करेंगे तो इस type का ऐसे curve बनेगा तो ये जो curve है इसी को involute कहते हैं ये हमने circular plane में बता दिए अगर ये square plane के अगर बात करें तो ये plane की उपर जब ये string ऐसे wound कर लेंगे ठीक है तो ये string का जो last end रहेंगा last end के path को trace करते हुए जो curve बनता है वही है involute ठीक है यहाँ पर हमने point पे लिए ये देखो इस तरह से ये है involute ये hexagon में भी वैस है hexagonal plane के उपर भी अगर ये attach है तो ये जो last का string का end है उसके path को trace करते हुए ऐसा ये जो curve बनेंगा यही है involute यहाँ पर हमने कहा कोई भी type का plane हो सकता है हम आगे चलके जो different problems लेंगे उसमें हर एक type का plane जो है वो cover करेंगे आज के वीडियो में हम यहाँ पे circular plane का involute draw कर रहे है देखो circle का diameter दिया है 50 mm diameter इसका मतलब हमें जो circle है वो 50 mm diameter का circle draw करना है और question में देखो question में कही पे भी thread का length दिया हुआ नहीं है involute के जो problems होते है उसमें generally thread का length दिया होता है लेकिन कुछ problems में दिया होता है तो कुछ problems में दिया नहीं होता यहाँ पे जो आप question देख रहे है question में लिखा है draw an involute of a circle हमें circle का involute तो draw करना है circle का diameter दिया है तो क्या करना यह आपको पता होना चाहिए चलो फिलाल यहाँ पे string का length तो दिया नहीं है यहाँ पे सिर्फ circle का diameter दिया है ऐसे में involute कैसे draw करते हैं वो हम आपको यहाँ बताते हैं तो आपको circle का involute draw करना है तो आपको सबसे पहले circle draw करना पड़ेंगा तो यह देखो सबसे पहले हमने circle बना लिए 50 mm diameter का यह हमने circle बना लिए इसका मतलब इसका radius है 25 mm और अब यह circle को हम divide करेंगे circle को हम यहाँ 12 part में divide करेंगे ठीक है? circle को 12 part में divide करने के लिए क्या करो? circle के center से सबसे पहले एक horizontal line draw करो देखो circle के center से हमने सबसे पहले एक horizontal line draw कर लिए और अब आप protector का use करके इसको divide करेंगे आप चाहे तो compose का use करके भी divide कर सकते हैं तो यह हमने protector ले लिए protector आप यहाँ पे center पे set करेंगे और यहाँ पे angles लेंगे 30, 60, 90, 120 ऐसे आप angle लेंगे देखो 30, 60, 90 120, 150 इस type के angle लेंगे यह angle लेने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे यह जो भी आपने angle mark किये है यहाँ से आपको lines draw करना है center से pass होते हुए और यह circle जो है यह completely 12 part में divide हो जाएंगा और अब इसके बाद क्या करेंगे यहाँ पे एक string जो है इसको attach करेंगे देखो यहाँ पे हमने एक line to draw कर लिया है अभी यह हमने कोई length लेके drawn ही किया है अभी यह कितना भी लंबा draw करो और अब इसके उपर आपको क्या करना है यह जो circle का जो भी circumference निकलेंगा वो circle का circumference का length आपको यहाँ ले लिना है तो circle का circumference का length circle का circumference find out करने का formula होता है pi d या फिर 2 pi r तो यहाँ पे pi into d करो diameter इसका diameter कितना है 50 तो pi into 50 करेंगे तो यह आएंगा that is 157 mm तो यह हम आपको mm में बता रहे क्योंकि 50 mm में है तो यह circle का circumference आया है 157 mm तो आपको क्या करना है यह circle के नीचे आपने यह जो line draw किये है यह 157 mm का यहाँ पे draw करना है कितना 157 याने 15.7 cm ठीक है तो यहाँ से हम इधर यह देखिए यह हम पहले 157 जो है वो ऐसे mark कर लेते है तो यह 157 mark होने के बाद यह यहाँ तक जाएंगा यह देखिए यह हमने 157 यहाँ ले लिया है और यह जो 157 है अब हम क्या करेंगे यह 157 mm यह जो हमने string बनाया है इसको भी हम 12 part में divide करेंगे सबसे important यह है कि यहाँ पे यह जो हमने string बनाया है यह string का length हमने उतना ही रखा है जितना circle का circumference आया है जैसा हमने आपको थोड़े देर पहले कहा था कभी question में string का length दिया होता है तो कभी string का length नहीं दिया होता है यहाँ पे string का length दिया है क्या नहीं अगर string का length नहीं दिया है तो particular plane का जो circumference का length होगा वही string का length हो जाएंगा ठीक है समझ में आया तो यहाँ पे string का length नहीं दिया है तो यहाँ पे string का length क्या हो जाएंगा 157 mm हो जाएंगा जो की circle का circumference है कोई भी type का plane हो यह circle है या अगर यहाँ पे pentagon होता या hexagon होता या अगर square होता या कोई भी type का composite plane होता तो जो भी plane रहेंगा वो plane का जो भी circumference रहेंगा वो circumference का length ही string का length रहेंगा ये बात आप धैन मेरों को अगर question में string का length नहीं दिया है तो अगर दिया है तो फिर क्या करना वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे क्योंकि string का length दिया है तो फिर उसको कैसे draw करना वहाँ पे थोड़ा सा चेंज करना पड़ता है वो भी आपको पता होना चाहिए वो हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे लेकिन आज के वीडियो में हम आपको सिर्फ ये बता रहे कि अगर string का length नहीं दिया है तो क्या करना नहीं पार्ट में डिवाइड करना है जितने पार्ट में circle को डिवाइड किये थे तो हमने circle को 12 पार्ट में डिवाइड किये थे न तो यहाँ पे ये line को भी हम यहाँ 12 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो 12 पार्ट में ये directly डिवाइड नहीं हो पाएंगा कितने भी angle पे draw करो, कोई फरक नहीं पड़ता, यह हमने 12 cm का line ले लिया है, और अब हम इसको पहले 12 equal parts में divide कर लेंगे, तो यह देखिए, finally हमने यह incline जो 12 cm का line draw किये थे, इसको हमने 12 part में divide कर लिया है, 12 part में divide करने के बाद, अब आपको क्या करना है, अब आपको roller scale या mini drafter क करो, अभी हमारे पास सिर्फ यह single scale है, तो इससे हम draw करने का प्रयास करेंगे, आपको क्या करना है, यह जो first end है, यह आपको इससे join करना है, देखो, सबसे पहले यह, इससे join करो, यह देखिए, यह first part हमने इसको join कर लिए, अब आपको क्या करना है, scale जो है, वो यह line को ऐसा parallel set करना है, देखो, ऐसा parallel set करना है, और इसको roll कराते हुए, आपको ऐसा चलना है, और यहाँ पर यह देखिए, यह इस तरह से आपको parallel line draw करना है, इसको parallel, यह देखिए, इस तरह से यह parallel draw करना है, यह roller scale या mini drafter से, बहुत अच्छे से यह हो जाएंगा, तो यह देखिए, finally ह हमने यहाँ पे सभी parallel line ड्रॉकर लिया है। अब हम numbering दे देंगे, यह first part, यह second part, यह third part, यह fourth part, यह fifth, sixth, seven, eight, यह nine, यह ten, यह eleven, और जो last रहेंगा, यहाँ पे रहेंगा point P, क्योंकि हमने कहा था, कि जो string होता है, जो thread होता है, उसके last end के path को trace करते हुए, हमें curve draw करना है, तो वो रहेंगा point P, अब हम यह circle को, जो हमने 12 part में divide किये थे, इसको भी हम naming दे देंगे, तो यहाँ पे यह देखिए, यह जो first part है, और इसमें naming जो है, हम anti-clockwise देंगे, ठीक है, तो यह first part, यह second part, यह देखो, यह जो O1 है न, यह क्या करो, यह जो protector का जो center है, वो 1 पे रखो, ठीक है, और protector का जो 0 degree है, वो O की उपर set करो, ठीक है, इसका मतलब यह ऐसा, ठीक है, यह देखिए, ऐसा set होगा, ऐसा, जो protector का center है, वो 1 पे आया, और जो 0 degree है वो O की तरफ गया और यह 1 की उपर आप यहाँ पे O1 पे यहाँ पर perpendicular line ड्रॉ करना है तो यहाँ पे हमने 90 degree mark किये ठीक है तो यह O1 के उपर हो गया अब O2 की उपर ड्रॉ करना है perpendicular उसके लिए आप क्या करेंगे फिर से protector लेंगे यह हमने protector ले लिए protector का जो center है वो 2 पे रखो और जो 0 degree है वो O Q पर रखो ठीक है यह देखो O2 Q पर इससे यह perpendicular draw करना है यह देखो O2 Q पर आपको ऐसा रखना है इस तरह से रखना है 2 Q पर perpendicular होना है यह देखे इस तरह से यह हमने 90 degree का angle mark कर लिए और यहाँ पे अब line draw करना है यह देखिए इस तरह से O1 की उपर perpendicular हो गया O2 की उपर हो गया अब इसके बाद O3 पे perpendicular draw करेंगे फिर O4, फिर O5, O6, 7, 8, 9, 11 तक आपको यह पूरा करना है ठीक है? तो चलो यह हम पहले draw कर लेंगे तो यह देखिए फाइनली आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने सभी points पे यहाँ पे perpendicular lines draw कर लिये हैं ठीक है? number of students जो है वो यही पे गलती करते हैं गलती नहीं होनी चाहिए ठीक है? और यह जो lines है यह आपको friend pencil से draw करना है और अब इसके बाद देखो construction तो पूरा हो चुका है और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे? जो involute के जो points है वो अब हम यहाँ mark करेंगे तो involute के points mark करने के लिए आपको compose लेना है देखो compose आपको लेना है compose में अब आपको length क्या लेना है? वो जरा आप one की उपर रखना है देखो circle का one कहा है? देखो circle का one यह है देखो यह one है तो यह one का जो line जा रहा है इसके उपर आपको cut करना है ठीक है? compose का जो center है वो आपको यह one की उपर रखना है यह देखिए हमने compose का center यहाँ रखे और यहाँ पे आपको cut करना है ये line की उपर काफी दूर देखो उधर यहाँ पे कड़ गया है ठीक है ये 1 की जो line है उसके उपर हमने cut कर दिये 1 से लेके P का length हमने लिये थे और अब इसके बाद ये string की उपर 2 से P का length ले लो तो 2 से P का length और अब compose का center जो है वो circle के 2 की उपर रखो देखो circle का 2 यहाँ है इसके उपर रखो और इसकी जो line जा रही है उसके उपर आप cut कर रहा है ठीक है तो ये देखे इसके उपर हम cut करेंगे ये काफी उपर जा रहा है शायद ये आपको ये actually काफी उपर जा रहा है तो ये कोई दिक्कत नहीं है, ये हम यहाँ पर मार्क कर लेते हैं, ठीक है, तो ये हमने मार्क कर लिए, इसके बाद आपको compost में ये string की उपर 3 से p कलेंट लेना है, और अब compost का जो center है, वो circle के 3 की उपर रखो, देखो circle का 3 यहाँ है, और ये यहाँ पर रखके कट करो, ये का चुली कट गया, ये 3 की लाइन, ठीक है, हम इसको complete कर लेते हैं, फिर आपको क्या करना है, ये compost में 4 से p का लेन्थ लेना है, तो ये हमने 4 से p का लेन्थ ले लिए, और देखो, 4 से p का लेन्थ लिए, और ये circle के 4 की उपर रखना है, और ये 4 की जो लाइन है, उसकी उपर आपको cut करना है, तो ये 4 की लाइन पर आपको cut करना है, ये हमने cut कर दिये, तो ये देखिये, इस तरह से हमने सभी points यहाँ पर mark कर लिए हैं, जैसा हमने कहा था, हमने 5 से p का लेन्थ लिए, compost का center 5 पर रखे, और यहाँ कट कर दिये, then 6 से p का लेन्थ लिए, then compost का center 6 पर प्र नाइन से प का लेंध है यह एल्यवन की उपर रखे और यह कट किये इस तरह से यह सभी समने यहाँ पर मार्क कर लिए हुआ हो जो लेंध है वो आपको यह टुर्ण की उपर से ले लेना है Compose में जो भी length है वो आपको ये string की उपर से लेना है और Compose का center जो है वो particular ये 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस तरह से ये points की उपर रखके आपको वो lines की उपर cut करना है और finally सभी points cut होने के बाद यहाँ पे कुछ ऐसा दिखाई देंगा ये देखिए इस तरह से ये आपको points दिखाई दे रहे बस आपको क्या करना है अब ये सभी points को join करना है अब ये सभी points को join करते हुए एक curve आपको draw करना है ये curve जो है ये आप दो तरह से बना सकते हैं चाहे तो आप free hand draw करो चाहे तो आप french curve का use करो वैसे आप french curve का use करके draw करेंगे तो बहुत ही अच्छा और smooth curve बनेगा अभी इतना बड़ा french curve तो आता नहीं है तो हम इसको फिलाल free hand join कर लेते हैं ठीक है आपको यहां से start करते हुए आपको ऐसा पूरा P तक चलना है तो यह देखिए finally हमने सभी points को join करते हुए यहां पे यह एक involute तयार कर लिया है और सभी को हमने naming दिया है देखो right side से आप देख सकता है जहां पे point P था उसके उपर देखो first point जहां पे mark किये थे वो था P1 then उसके उपर P2 then P3 P4 up to P11 12 तक इस तरह से हमने सभी points को यहां पे naming भी दे दिया है तो question में जो लिखा था कि draw an involute of a circle of 50 mm diameter तो यह हमने 50 mm diameter circle के लिए involute तो तयार कर लिया है लेकिन solution अभी complete नहीं हुआ है क्योंकि question में लिखा है also draw the tangent and normal to the curve लेकिन जो कि यह video पहले ही काफी लंबा हो चुका है इसलिए हमें काम करेंगे tangent और normal involute की उपर हम next video में आपको draw करके बताएंगे आज के वीडियो में हमने आपको पूरी तरह से involute draw करके बताया है उम्मिद करते हैं कि यह पूरा involute construction आपको समझ में आया होगा यह आपको अपनी drawing book में जरूर draw करके देख लेना चाहिए next video में हम इसी involute की उपर tangent और normal भी draw करके बताएंगे आज के वीडियो में फिलाल इतना ही मिलते हैं next video में thank you very much